नाप्पुर सुधारपण्यास यानि शर्की स्तानिय स्वायतसंस्ता एनाइटी को कुछ लैंड माफिया दोरा 71 करोर रुपे का चुना लगाने का मामला सामने आए है लैंड माफिया ने एनाइटी की जमीन की गयर कानुनी तरीके से बिक्री कर डाली यह जमीन खेती के लिए दी गई थी जबकि इस जमीन पर 400 मकान बन गए वाठोडा पुलिस ने इस मामले में बिल्डर समेथ 11 लोग उपर धोकादरी का मामला दर्च किया है साथी पुलिस विभाब की आगे की जान जारी है एनाइटी की वाठोडा स्थी चांदमारी में 19.1 एकर जमीन है इसका मुल्य मालिक पांडा तेली नामक किसान बताया जारा है एनाइटी ने पांडा तेली से 1953 में ड्रेनेज वर सिवरेज डिस्पोजल स्कीम के तहत यह जमीन अधिकरहित की थी योजना शुरू नहीं होने से एनाइटी ने अधिकरहित जमीन 1999 में महीमत शेंद्रे, गजाना शेंद्रे, यशोदा बोंद्रे, सार्जा बावनकर को खेती करने के लिए लीज पर दे दी और बाकाइदा इसका अनुबन किया इसका इंचारो यानि चंद्रकान शेंद्रे, कमलेश शेंद्रे, मंदाश शेंद्रे और प्रेमचन शेंद्रे की मदद से जमीन अपनी मालकी की होने के फर्जी दस्तावेज बनाए और बिल्डर धर्मदास रामानी, शेक महमूद, मुकंद व्यास को पॉरफ अटर्णी का दस्तावेज पत्र बनाकर जमीन के अधिकार सोब दिये रामानी और व्यास ने इस तताकरी जमीन पर लियाउट बनाकर प्लॉट बेच डाले कुछ लोगों द्वारा शिकायत करने के बाद इस मामले में पुलिस ने एनाइटी अधिकारियों से कई बार मामले की जांच करने कहा लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ आगे बाद बढ़ने पर यह मामला पुलिस अधिकारियों को कारवाई के निर्दश दिये और बाद में गहराई से जांच में एनाइटी को 71 करोड का चुना लगाने का बड़ा मामला सामने आया जिसके बाद पुलिस के साथ मिलकर एनाइटी ने वहां स्तापित कुछ अतिकरमन और निर्मानाधीन मकान भी तोड़ डाले इस मामले में एनाइटी के पृतेश बंसोड की शिकायत पर दोकादड़ी का मामला दर्च किया गया है इस मामले में बिल्डर समेथ 11 लोगों पर मामला दर्च किया गया अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है फ्लाइवी एविएशन अकाड़मी एक ऐसा इंस्सिट्यूट है जहां पर एर्लाइन और एरपोर्ट हॉस्पिटालिटी और टूरिजम मैंजमेंट